नमस्ते दोस्तों आपका श्वागत है अराद्या किचन में चलिए बेसन का मोदक बनाते हैं तो यहां पर हमने मिक्सिंग जार लिया हुआ है एक कप कच्चर नारियल घिस कर ले लिया है इसे डाल देते हैं मिक्सी में एक कप दूद लिया है यह भी डाल देते हैं मिक्सी में यह मोदक खाने में बहुत ही टेश्टी होता है और बहुत ही आसानी से कुछ ही इंग्रीडियन से बन जाते हैं एक कप हमने चीनी लिया हुआ है अब इसको हम पीस लेते हैं तो यह देखिए हमने सब पीस लिया है बहुत अच्छा पेस्ट बन के तैयार है तो हमने एक पैन लिया है गैस ओन कर दिया पैन में थ्री टेबल इस्पून देशी घी डालेंगे घी मेल्ट होने देते हैं अब हमने एक कप बेशन लिया हुआ है इसी भी डाल देते हैं यह चनी का बेशन है और इसको हम 10-11 मिनिट तक ऐसे ही चलाते रहेंगे मीडियम फिलेम पर जब तक इसमें अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए इसमें से अच्छी खुसबू ना आ जाए तब तक इसको हम भूनते रहेंगे वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तो यह देखिए थोड़ा थोड़ा कलर अब चेंज हो रहा है बेशन का मोदक तो आपने बहुत ही खाया होगा लेकिन इस तरह से बना कर खायेंगे तो बहुत ही तेश्टी लगेंगे बेशन में एक खास बात होती है जब बेशन अच्छे से भुन जाता है तो इसमें खुसबू बहुत अच्छी आती है यह देखिए कलर हमारा चेंज हो गया है बेशन का अगल बगल वाले भी सोचते हैं कि इनके घर में कुछ बन रहा है कुछ महक रहा है तो इसमें एक कप हमने मलाई लिया हुआ है दूद की मलाई है इसी भी डाल देते हैं चार से पांच चमश अब इसे मिक्स करेंगे अच्छे से चलाएंगे यह जब तक डो फोम में नहीं आ जाता है तब तक आप इसको ऐसे दबा के चलाते रहे इस पैचुला से इसमें गुठलियां भी पड़ जाती है तो डरिएगा घबराईएगा नहीं यह धीरी धीरे अपने आप सॉफ्ट होती गलती जाएंगी यह जिस तरह से आप इसको चलाते जाएंगे यह देखिए बेशन में अच्छे खिल के दाने आए हैं बेशन हमारा भरबरा हो गया है ऐसे धीरे धीरे आप चलाते रहें डो फॉर्म में अपने आप आता जाएगा इसको गुठलियां तूटती जाएंगी जैसे जैसे तो हमने जो मिक्सी में पेश्ट बनाया हुआ था यह डाल देते हैं अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे बेशन भुनने में टाइम तो बहुत लगता है लेकिन कोई बात नहीं जब खाते हैं तो अच्छा लगता है सारी थकान दूर हो जाती है हाथ की तो इस तरह से हम चलाते रहेंगे इसे दबा दबा के इसमें जितनी गुठलियां है सब तूट जाएंगी सब मिक्स हो जाएंगी आप इसे कांटीनी चलाते रहें अगर चलाना छोड़ देंगे तो यह जो है नीचे से चिपकने लगते हैं अब इसमें वन टेई स्पून इलाजी का पाउडर डाल देते हैं खुसबू बहुत अच्छी आती है फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है खाने में इसे भी मिक् तो यह देखिए अब डोग फोम में आ चुका है हमने गैस को बंद कर दिया है लेकिन पैन अभी हमारा गरम है इसको ऐसे ही चलाएंगे कुछ देर तक 3-4 मिनिट के करीब इसे चलाते रहेंगे आपको अगर ड्राइफ फूट पसंद है तो भी आप चौप टिकर के डाल सकते हैं काट के बारीक बारीक लेकिन हमने ड्राइफ फूट का यूज नहीं किया है इसमें तो यह देखिए अच्छी तरह से यह डो फोम में आ चुका है अब इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफर करेंगे तो यह देखिए थोड़ा सा हलका सा ठंडा हो चुका है अब इसको हम गरम गरम में ही बनाएंगे थोड़ा सा गरम है तो यहां पर मोदक साचा लिया हुआ है इसमें थोड़ा सा घी लगाएंगे और काजू बादाम पिस्ता जो आपके पास हो जो आपको पसंद है वो रख सकते हैं हमने बादाम और किस्ता रखा है काटके अब इस तरह से एक छोटी सी गोली तोड़ कर इस तरह बना की इसमें चिपकाएंगे और इस तरह से दबा के बंद करेंगे मोल्ड को और पीछे से थोड़ा सा जो ज्यादा है इसको निकाल लेंगे दबा के भरेंगे इसमें अब इसको खोलते हैं यह देखिए है ना मुझ में घुल जाने वाला मोदक तो इस तरह से आप बनाएंगे तो बहुत ही अच्छे मोद में अब इसमें थोड़ा थोड़ा लगाएंगे इस तरह से दबा के अच्छे से भरेंगे और जो किनारे लगे हुए इनको निकाल लेंगे यह देखिए इस तरह से मोदक बनके तयार हैं तो इसी तरह से हम सारे मोदक बना लेते हैं यह देखिए मोदक बनके रिडी है तो आप भी बनाईए फैमली में इंजॉय करिए तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में तब तक के लिए बाई बाई